नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल EXAM ADDA FOR STUDY पर। आज का दैनिक रोजगार समाचार। उत्तर प्रदेश सभी स्कूल और कॉलेज आपके छः के बाद खुलेंगे। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, अड़सठ सौ मामले पर सचिव का आधिकारिक बयान, शिक्षकों के समायोजन करने का नोटिस, जूनियर शिक्षक भर्ती का रिजल्ट जारी करने का आधिकारिक बयान, यूपी टेट संशोधित उत्तर कुंजी में इतने कॉमन नंबर और अन्य सभी खबर जो आपसे सीधे जुड़े हुए हैं। इन सभी खबरों के बारे में दोस्तों आप सभी को वन बाय वन करके जानकारी दी जाएगी। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल EXAM ADDA FOR STUDY subscribe नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन आप सभी ऑन कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को दैनिक रोजगार समाचार पत्र प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो उसी कड़ी में आज की मॉर्निंग की कुछ विशेष खबर है आप सभी लोगों के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। 6 फरवरी के बाद खुलेंगे स्कूल व कॉलेज, योगी आदित्यनाथ। कोरोना संकट के बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बृहस्पतिवार को कहा कि 6 फरवरी के बाद प्रदेश में स्कूल कॉलेज खुल जाएंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर नियंत्रित कर ली गई है, ऐसे में अब स्कूल व कॉलेज बंद रखने का कोई औचित्य नहीं है। मुख्यमंत्री ने बताया कि 17 जनवरी तक प्रदेश में सक्रिय मरीजों की संख्या एक लाख एक हज़ार छः सौ थी, जो बृहस्पतिवार को इकतालीस हज़ार पर आ गई। अगले एक सप्ताह के अंदर स्थिति और अच्छी होगी। यानी दोस्तों आप सभी के जो भी स्कूल कॉलेज हैं वो 6 फरवरी के बाद खुल जाएंगे। परिणाम जारी होने के बाद ठप पड़ी जूनियर शिक्षक भर्ती। प्रदेश के सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा 2021 परिणाम जारी होने के बाद महीनों से ठप पड़ी हुई है। अभ्यर्थी भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने की मांग को लेकर कई बार सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय और शिक्षा निदेशालय पर कई बार प्रदर्शन कर चुके हैं, लेकिन इसके बाद भी भर्ती प्रक्रिया जहां की तहां अटकी पड़ी हुई है। सूबे में जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक के लगभग 1500 और प्रधानाध्यापक के 300 पदों पर के लिए विज्ञापन निकाला। इसके लिए अक्टूबर महीने में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने परीक्षा कराई और 15 नवंबर को परीक्षा परिणाम भी जारी कर दिया गया। परीक्षा परिणाम में सहायक अध्यापक में लगभग पैंतालीस हज़ार और प्रधानाध्यापक के सत्रह हज़ार अभ्यर्थी उत्तीर्ण किए गए। इसके बाद प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ी। अब अभ्यर्थी ज्ञानेंद्र सिंह का कहना है कि जब कई महीने बाद भी भर्ती प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ी तो शिक्षा निदेशालय में अफसरों से मिले। इस पर वहाँ से बताया गया कि अभी परिणाम परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से नहीं भेजा गया है। यानी मित्रों, सब मिलाकर यही है कि उत्तर प्रदेश की जो भी भर्ती है वो अधिकारियों या कहें सरकार की गलत नीति की वजह से लटकी रहती हैं। जब आपका एग्ज़ाम हो जाता है पंद्रह नवंबर को परिणाम जारी कर दिया जाता है, उसके बाद देखा जाए नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, चार चार पाँच पाँच महीने परिणाम आने के बाद भी कुछ प्रक्रिया गतिमान नहीं हो पाती है। तो अधिका ऐसे अधिकारी को तुरंत निलंबित कर देना चाहिए, तुरंत मतलब कार्रवाई करनी चाहिए। उसके बाद जो अधिकारी के साथ साथ में सरकार की भी जवाबदेही तय होनी चाहिए, क्योंकि चुनाव होता है तो सब मिलाकर दो से तीन महीने में पूरा परिणाम आ जाता है, लेकिन जो भर्ती प्रक्रिया रहती है वो आपके सालों दर सालों लटकी रहती है, चाहे कोर्ट हो चाहे सरकार के माध्यम से लटकाई जाए। तो युवाओं के ऊपर सबसे ज़्यादा अन्याय होता है। और जहाँ तक रही नेताओं मंत्री की बात, उनका तो चुनाव एक से दो महीने में पूरे अच्छे तरीके से हो जाता है बिना किसी पेपर आउट हुए। गर्मी नहीं नौजवानों की भर्ती की बात करें यूपी सरकार अखिलेश, तो आप लोग जैसा जानते हैं इस समय उत्तर प्रदेश में चुनावी समर है। तो माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कह रहे थे जो चुनावी जनसभा में कि गर्मी है जो हम शांत कर देंगे। मित्रों, माननीय योगी आदित्यनाथ जी जितने भी चुनावी जनसभा हो रहे हैं उसमें युवाओं के लिए रोज़गार की बात नहीं कर रहे हैं, बस यही मंदिर, मस्जिद और आपके कब्रिस्तान और गर्मी शांत करने के लिए। मित्रों, कोई भाषा नहीं होती। एक आप संवैधानिक पद पर हैं, आप मुख्यमंत्री हैं, तो मुख्यमंत्री पद की गरिमा होती है। आप उत्तर प्रदेश के विकास की बात कीजिए, उत्तर प्रदेश के नौजवानों को नौकरी देने की बात कीजिए, ना कि आप लोग मंदिर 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 करिए, ना मस्जिद कीजिए, कुछ भी नहीं, युवाओं के रोज़गार की बात आप कीजिए। ऐसे में अखिलेश यादव जी, अखिलेश यादव जितने भी चुनावी जनसभा संबोधित कर रहे हैं, चाहे प्रेस मीडिया के सामने आ रहे हैं, तो सीधे युवाओं के ऊपर फोकस कर रहे हैं। उनका एक ही उद्देश्य है कि उनकी सरकार बनने के बाद उत्तर प्रदेश में जितने भी सरकारी नौकरियों के पद खाली हैं, सबसे पहले भरने की प्राथमिकता है। ऊपर से अधिक से अधिक लोगों को आईटी सेक्टर में नौकरी देने की बात इन्होंने की है, लगभग 20 लाख। तो एक जो उद्देश्य है वो बनाकर चल रहे हैं अखिलेश यादव जी। और दूसरी तरफ जो माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं, वो युवाओं के लिए कोई भी एजेंडा सेट कर कर नहीं आए हैं। बस चुनाव में जब भी भाषण देना स्टार्ट करते हैं तो मंदिर, मस्जिद और गर्मी शांत कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन युवाओं के लिए कोई भी घोषणा इन्होंने अभी तक किसी भी चुनाव किसी भी चुनावी जनसभा से नहीं की है।
अब दोस्तों आइए बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ मामले पर। तो कल कुछ विद्यार्थियों के प्रतिनिधि मंडल ने सचिव जी से मुलाकात की, तो उन्होंने अपने आधिकारिक बयान में कहा है कि दो से तीन दिनों के अंदर काउंसलिंग शेड्यूल जारी कर दी जाएगी, उसके बाद नियुक्ति देने पर सहमति बनाई जाएगी। यानी सब मिलाकर यही है कि जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला है वो अब सरकार के साथ साथ मित्रों देखा जाए तो अधिकारियों के ऊपर आकर लटक गया है। अधिकारी कुछ कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा यही है, जब तक आप लोगों के समक्ष काउंसलिंग शेड्यूल ना आ जाए तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता है। क्योंकि सरकार की बात की जाए या अधिकारियों की बात की जाए, वो खुद इस जो पूरे मामले पर अपनी जो मतलब संवेदनशील होना चाहिए, संवेदनशील ना होकर इन्होंने ऐसा गैर जिम्मेदाराना काम कर रहे हैं कि अड़सठ सौ जो परिवारों में नियुक्ति पत्र जल्द से जल्द मिल जानी चाहिए, लेकिन अड़सठ सौ परिवारों में नियुक्ति पत्र नहीं दी जा रही है, क्योंकि सरकार खुद इस पर संवेदनशील नहीं है और दूसरी तरफ अधिकारी भी इस पर संवेदनशील नहीं है। उन्होंने खुद इस मुद्दे को मित्रों लटकाने का काम किया है। जैसा आप सभी जानते हैं कि 6 जनवरी को आप सभी को नियुक्ति पत्र मिल जानी चाहिए थी, लेकिन आज तक अभी नहीं मिली हुई है। अधिकारी बस वही गोल मोल जवाब दे रहे हैं कि ये करेंगे वो करेंगे, तीन दिन चार दिन पाँच दिन, उसके बाद धीरे धीरे करके उत्तर प्रदेश में आचार संहिता लग गई। उसके बाद आज भी वही है कि दो से तीन दिन के बाद करेंगे, तीन दिन चार दिन, ऐसे करके आप लोगों का मामला लटकाया जा रहा है। अब बात करते हैं शिक्षकों के समायोजन करने के बारे में, तो उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी के 500 से अधिक शिक्षकों का समायोजन होने जा रहा है। 2016 का जो रिजल्ट आज जारी हुआ, उसके बाद 2021 का, उसके बाद तमाम जो अभ्यर्थी उन्होंने ज्वाइनिंग नहीं की, उसके बाद 500 से अधिक पद खाली होने के बाद इन सभी का समायोजन होने जा रहा है। अब बात करते हैं यूपी टेट संशोधित उत्तर कुंजी में, तो उत्तर कुंजी में अब की बात जो उत्तर कुंजी जारी होगी संशोधित, उसमें लगभग आप लोगों के जो भी अभ्यर्थी चार से पाँच नंबर से रुके हुए हैं वो सभी पास हो जाएंगे। प्राइमरी की बात की जाए या जूनियर की बात की जाए, जो भी अभ्यर्थी तीन से चार नंबर रुके हुए हैं उन सभी का बेड़ा इस बार पार होने वाला, क्योंकि अधिकांश क्वेश्चन इस बार गलत हैं। उसके बाद लगभग देखा जाए तो अभी आप लोगों ने पेपर के माध्यम से कल पढ़ा होगा, लगभग अट्ठानवे क्वेश्चंस पर ऑब्जेक्शन किया गया है, लेकिन अट्ठानवे क्वेश्चन पर जो ऑब्जेक्शन किया गया है उसमें से आप लोग मान के चलिए चार से पाँच नंबर बढ़ना एकदम तय है। तो ये थी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी मित्रों के लिए। ऐसे ही जानकारी के साथ चैनल के साथ जुड़िए और इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए जितने भी आप लोगों के एजुकेशन ग्रुप है। अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल EXAM ADDA five STUDY subscribe नहीं किया है तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन आप सभी ऑन कर लीजिए।